हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सबका इंडिया के number one online engineering platform पर। तो PGCIL में बम्पर वैकेंसीज निकल चुकी हैं, तो आइए जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि आपको आगे की नोटिफिकेशंस मिलती रहें, ऐसे ही जॉब रिक्रूटमेंट्स और स्टडी मटेरियल और लेक्चर्स भी, और बेल आइकन ज़रूर दबा लें। और इसी के साथ हमारा SSC JE full nutrition pack mechanical, electrical और Civil के लिए बहुत ही अच्छा चल रहा है, जैसा कि आप सबको पता ही है। लिंक आपको तीनों का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ए टू जेड प्रिपरेशन करवा दी जाएगी आपको SSC JE की। 150 डेज़ की यहाँ पे आपको मिल रही है वैलिडिटी। टॉप क्वालिटी के लेक्चर्स मिलेंगे, फुल टेस्ट सीरीज मिलेगी, पूरी प्रिपरेशन करवा दी जाएगी आपको। आप जेई बन जाओगे, इस चीज़ की गारंटी हम लेते हैं। 3499 का यहाँ पर आपको कोर्स मिलेगा Electrical और Civil का, और 2499 का आपको मिल जाएगा Mechanical का। ऊपर से 10% एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा कूपन कोड इस्तेमाल करने पर। और GATE all in one comprehensive package लेना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप GATE के एस्पिरेंट हैं तो आपको ये कोर्स बहुत ही बेनिफिशियल होंगे आपके लिए। 15999 का ये कोर्स है, जैसा कि मैं आप, आप देख सकते हो स्क्रीन पर। GATE civil all in one comprehensive pack यहाँ पर 15999 का, और 2022 फरवरी तक ये वैलिड रहेगा। ए टू जेड प्रिपरेशन करवाई दी जाएगी। 4.9 स्टार रेटिंग है, जैसे कि आप देख सकते हो, बहुत ही अच्छी यहाँ पर रेटिंग है। फुल टेस्ट सीरीज मिलेगी और आपका GATE के बहुत अच्छे मार्क्स लाने की गारंटी हमारी है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर अभी चेक कीजिए। 10% एक्स्ट्रा ऑफ चल रहा है। तो अब चलते हैं सीधा advertisement पर। तो power grid corporation of India limited में निकल चुकी हैं बम्पर वैकेंसीज। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर टेम्परेरी या कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की वैकेंसीज हैं। 24 मंथ्स का यहाँ पर इनिशियली आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर परमानेंट या फिर कॉन्ट्रैक्ट आपका इंक्रीज भी किया जा सकता है आपकी परफॉर्मेंस के बेसिस पे या रिक्वायरमेंट के बेसिस पे। तो सबसे पहले यहाँ पर चलते हैं फील्ड इंजीनियर Electrical की 30 वैकेंसीज हैं, जिसमें से अनरिजर्व्ड 12, ओबीसी 7, एससी की 7, एसटी की 1, ईडब्ल्यूएस की 3 वैकेंसीज हैं और पीडब्ल्यूडी की 2 और ई एक्स सर्विसमैन की भी एक वैकेंसी है। और फील्ड इंजीनियर Civil की भी एट एट वैकेंसीज हैं। बाकी आप रिजर्वेशन टेबल तो देख ही सकते हैं। इसके बाद फील्ड सुपरवाइज़र Electrical की 47 वैकेंसीज हैं और फील्ड सुपरवाइज़र Civil की 12 वैकेंसीज हैं। और इसके बाद अगर हम चलें यहाँ पर स्पेसिफिकेशन की, तो यहाँ पर एज लिमिट यहाँ पर 29 इयर्स रखी गई है फील्ड इंजीनियर Electrical और Civil दोनों के लिए। 9 मई 2021 तक आपकी एज एज कैलकुलेट की जाएगी। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन फील्ड इंजीनियर के लिए यहाँ पर बीई या बीटेक या बीएससी Electrical में ज़रूरी है 55% मार्क्स के साथ।
और यहाँ पर अगर आप S C S T P W D हो तो आपको सिर्फ पासिंग मार्क्स चाहिए बीटेक में। और इसके बाद यहाँ पर Electrical, Electrical पावर या Electrical एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या पावर सिस्टम में आपकी इंजीनियरिंग होनी चाहिए। और इसके साथ फील्ड एक्सपीरियंस भी होना चाहिए मिनिमम एक साल का डिज़ाइन इंजीनियरिंग या कंस्ट्रक्शन में। इसके बाद फील्ड इंजीनियर Civil की बात करें तो यहाँ पर सेम एज लिमिट उनतीस साल, एसेंशियल क्वालिफिकेशन सेम है। Civil में आपका 55% मार्क्स के साथ बीई या बीटेक होना चाहिए। इसके बाद फील्ड एक्सपीरियंस भी आपको एक साल का चाहिए सेम फील्ड में। इसके बाद फील्ड सुपरवाइज़र में यहाँ पर सेम एज लिमिट है और क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो डिप्लोमा 55% मार्क्स के साथ चाहिए। और, और अगर आप हायर क्वालिफिकेशन के हैं यानी कि बीटेक या बीई के हैं या एमटेक के हैं तो, और अगर आपका चाहे डिप्लोमा है चाहे नहीं है तो आप अलाउड नहीं हो, यानी कि फील्ड सुपरवाइज़र में बीटेक या एमटेक वाले अलाउड नहीं है। और फील्ड एक्सपीरियंस एक साल का चाहिए ही चाहिए Electrical वर्क्स में या कंस्ट्रक्शन टेस्टिंग में। इसके बाद फील्ड सुपरवाइज़र Civil में भी यहाँ पर सेम डिप्लोमा चाहिए, डिग्री वाले अलाउड नहीं है और फील्ड एक्सपीरियंस भी चाहिए। इसके बाद अगर हम पे की बात कर लें तो आपको तीस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार तक का पे बैंड आपको मिलेगा तीन परसेंट इंक्रीमेंट के साथ। और इसी के साथ आपको इंडस्ट्रियल डीए, एचआरए और पैंतीस परसेंट पर्क्स भी आपको मिलेंगे। और जब आपका एक साल पूरा हो जाएगा तो आपको तीन साल का यहाँ पर इंक्रीमेंट भी मिलेगा। और अगर हम बात कर लें फील्ड सुपरवाइज़र की पे की तो आपको तेईस हज़ार से लेके एक लाख पाँच हज़ार तक की पे बैंड मिलेगी, बाकी सारे अलाउंसेस भी मिलेंगे। तो अब अगर हम बात कर लें यहाँ पर रिजर्वेशन की तो इंडियन गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग सारे रिजर्वेशंस यहाँ पर एलिजिबल हैं, कोई भी यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। तो इसके बाद आप इंडियन होने चाहिए। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लें तो फील्ड इंजीनियर के लिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको इंटरव्यू देना है और इंटरव्यू देने के बाद आप सिलेक्ट हो जाओगे। स्क्रीनिंग टेस्ट भी हो सकता है, अगर स्क्रीनिंग टेस्ट होगा तो एक घंटे का होगा, 75 मार्क्स का होगा और जिसमें से 50 क्वेश्चंस आएंगे आपके रेलिवेंट डिसिप्लिन के यानी कि Civil या Electrical के, और 25 क्वेश्चंस आएंगे एप्टीट्यूड के, और आपको 40% मार्क्स यहाँ पर स्क्रीनिंग टेस्ट में चाहिए ही चाहिए। और जो शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे उनका इंटरव्यू होगा और यहाँ पर 40% मार्क्स आपको चाहिए क्वालिफाई करने के लिए। और इसके बाद इंटरव्यू में और रिजर्व्ड के 30% मार्क्स यहाँ पर इंटरव्यू में चाहिए ही चाहिए। इसके बाद फील्ड सुपरवाइज़र की बात कर लें तो यहाँ पर आपको सबसे पहले टेस्ट देना होगा और टेस्ट में टेक्निकल नॉलेज के 50 क्वेश्चंस और एप्टीट्यूड के 25 क्वेश्चंस आने वाले हैं। एक मार्क का एक क्वेश्चन होगा और क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पर 40 परसेंट हैं जनरल के लिए और यहाँ पर 30 परसेंट मार्क थर्ट मार्क्स आपको क्वालिफाइंग चाहिए अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी के हो। और यहाँ पर दिल्ली एनसीआर में आपका टेस्ट या फिर इंटरव्यू शेड्यूल किया गया है। तो अगर आप यहाँ पर फील्ड इंजीनियर की वैकेंसी फिल करना चाहते हो तो आपको चार सौ रुपये फ़ीस देनी है, फील्ड सुपरवाइज़र की आपको तीन सौ रुपये फ़ीस देनी है। और अप्लाई कैसे करना है तो आपको W W W dot power grid dot in पर जाके करियर सेक्शन पे जाके, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पे जाके, ओपनिंग पे जाके और रीजनल ओपनिंग पे जाके, फिर नॉर्दर्न रीजन पे जाके आपको यहाँ पर सारी जो डिटेल्स है फिल करके सबमिट बटन पे क्लिक करके फिर फ़ीस जो है सबमिट कर देनी है और आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। तो अगर आप ये फिल करने जा रहे हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसी के साथ हमारी mobile application डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इसमें आपको मिल जाते हैं सभी सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, चाहे वो स्टेट लेवल का exam हो, चाहे वो सेंट्रल लेवल का exam हो, GATE, SSC, JE या state level JE, AE, SD, सभी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और फ्री टेस्ट सीरीज सभी स्ट्रीम्स के लिए, चाहे वो Electrical, Mechanical या Civil या फिर ईसी, सभी के लिए आपको यहाँ पे मटेरियल मिल जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अभी के अभी हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं वहाँ पर लेकर आता रहता हूँ ऐसे ही और job alerts, job notifications, study material सब कुछ वहाँ पे आपको मिलेगा सबसे पहले। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम और व्हाट्सएप का भी, अभी ज्वाइन कर लीजिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली बार। Thank you.